नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज उनचालीस वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है। वर्तमान समय में अपना खुद का व्यापार भी है इनका और पॉलिटिक्स में काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टेड हैं और आगे की ज़िंदगी के विषय में जानना चाहते हैं, मंत्री बनने के क्या योग हैं और आगे पॉलिटिक्स में कितनी ज़्यादा सफलता मिलेगी। अभी ठीक ठाक अच्छे पद पर हैं ये और इससे ज़्यादा ग्रोथ की उम्मीद ये अपनी ज़िंदगी पर रखते हैं। अब कोई भी व्यक्ति अपनी ज़िंदगी पर तो ग्रोथ का उम्मीद रखता ही है, इसमें कौन सी बड़ी बात है। तो इनको ग्रोथ के विषय में जानना है और आगे क्या कुछ ज़िंदगी पर यह कर सकते, कितनी सफलता पा सकते, इस विषय पर इनको जानना है। तो आप निश्चिंत रहिए, आपके सारे ही क्वेश्चंस पर विचार करेंगे, चीज़ों को बड़ी गहराई और बड़ी स्पष्टता के साथ समझाने का प्रयास करेंगे। जब भी मैंने इनकी हथेली को देखा ना, मैं तो साफ शब्दों में कह दिया, करोड़पति वाली हथेली है, करोड़ों के मालिक की हथेली ऐसी ही होती है। मतलब ऐसे व्यक्ति ज़िंदगी पर बहुत पैसा कमाते हैं और बड़े पद पर आसीन भी रहते हैं और बड़े अच्छे खानदान से ताल्लुकात भी रखते हैं। इनके हाथ पर वो हर चीज़ मौजूद है जिसके एवज में जातक ज़िंदगी पर बहुत सफल बनते हैं, बहुत सफल बनते हैं। तो एक एक करके इनकी पॉजिटिविटी को मैं दिखाऊंगा। अगर आपको अपनी ज़िंदगी पर सफलता को पाना है या आप पॉलिटिक्स में इंटरेस्टेड हैं, आप राजनेता बनना चाहते हैं या फिर इस पॉलिटिक्स में जाना चाहते हैं, राजनीतिक में जाना चाहते हैं, राजनीति में, तो कहीं ना कहीं ये वीडियो आपके लिए रामबाण है, क्योंकि आज के वीडियो से मैं इसको थोड़ा विस्तार पूर्वक समझाने का प्रयास करूंगा। कौन से कैसे योग आपके हाथ पर होते हैं जिसके एवज में ये बातें कही जा सकती हैं कि आप भी आगे चल के पॉलिटिकल सफलता ज़िंदगी पर ज़रूर पाओगे या फिर ज़िंदगी पर पैसे जरूर कमाओगे। तो इस वीडियो के माध्यम से मैं ये बात आपको समझाने का प्रयास करूंगा, तो वीडियो बहुत एक्सपेक्ट से महत्वपूर्ण है। सबसे पहले इनके पॉजिटिव चीज़ को देखेंगे, फिर इनके नेगेटिविटी को देखेंगे, तीसरे इनके क्वेश्चंस पर चलेंगे, चौथे इनके तरीका विश्लेषण करेंगे। चार तरीके से इनके तरीके को देखा जाएगा। अगर मैं पॉजिटिव चीज़ की बात कर लूँ तो बेहद शानदार पॉजिटिविटी इनके हाथ पर मौजूद है, बेहद शानदार पॉजिटिविटी। अब देखो पॉजिटिव चीज़ में क्या है, तो ये रही एक प्रगति का योग, यहाँ पर से देखो, ये एक प्रोग्रेस लाइन ये वाली देखो, यहाँ पर से एक बहुत ज़बरदस्त प्रगति का योग, ये भी प्रोग्रेस लाइन है। बचपन बचपन से बढ़िया बीतता है ज़िंदगी, ये भी देखो, आगे भी देखो। ये प्रोग्रेस लाइन का अर्थ ये होता है कि ऐसे जातक समय समय पर तरक्की करते रहेंगे। उसके बाद ये भी देखो प्रोग्रेस लाइन बहुत सुंदर है, यहाँ से भी देखो बहुत उम्दा है, इवन बहुत ज़बरदस्त है इनकी।
यहाँ से देखो बहुत बढ़िया है, ये भी प्रगति के योग है, यहाँ से भी देख लो, ये भी देख लो, ये भी देख लो, मतलब बहुत शानदार इनकी प्रोग्रेस लाइन है। और ये कंटिन्यू बेसिस पर है, ये जातक की ज़िंदगी पर सफलता को डेफिनेटली इंडिकेट करती है। ये जितनी रेखाएं मैंने आपको अभी बना के दिखाई है ना, इसको हम कहते हैं प्रोग्रेस लाइन। अगर आपको ज़िंदगी पर ग्रोथ देखना है तो अपने हाथ को देखने के साथ साथ और एक्सपेक्ट को देखो, प्रोग्रेस लाइन को देखो, ग्रहों को देखो, आपको ग्रोथ ज़िंदगी पर जरूर दिखेगा। तो हर एक एज में ये कहीं ना कहीं कोई तरक्की को दर्शाती है। तरक्की का अर्थ ये भी होता है कि आज मेरी सैलरी दस रुपये तो मैं दस रुपये से बीस रुपये पर स्विच कर गया, या हमारी सैलरी दस हज़ार है तो मैं बीस हज़ार पर स्विच कर गया। तो प्रोग्रेस लाइन बहुत अच्छी है इनके हाथ पर। उसके बाद देखो तो इनकी प्रोग्रेस लाइन ये वाली, ये प्रोग्रेस लाइन है, ये मंगल रेखा है, जो कि असामान्य है, जो कि अद्वितीय है, जो कि अद्भुत है, एकदम खतरनाक मंगल रेखा, बेहद शानदार मंगल रेखा इनके हाथ पर मौजूद है। बेहद शानदार मंगल रेखा, जिसको हम पूर्व पुण्य रेखा के रूप से संबोधित करते हैं। ऐसे व्यक्ति दीर्घायु होते हैं, पोटेंशियल बड़ा अच्छा होता है, एनर्जी और समर्पण, एनर्जी डेडिकेशन समर्पण बहुत शानदार होता है, हाई लेवल का होता है। ये लोग एनर्जेटिक व्यक्ति होते हैं, एनर्जी से कार्य करते हैं, ज़िंदगी पर आगे बढ़ने का हमेशा ही प्रयास करते हैं और ज़िंदगी पर ज़रूर से आगे बढ़ते हैं ऐसे व्यक्ति। फिर ये देखो कुछ मंगल रेखा पर भी एक और ये सब रेखा जो है ना, ये मंगल रेखा है, ये भी एक मंगल रेखा के ब्रांचेस हैं। यहाँ से भी मंगल रेखा ये वाली देख लो, ये भी मंगल रेखा यहाँ से भी देख लो, मतलब बहुत क्लैरिटी के साथ मंगल रेखा, बहुत क्लैरिटी के साथ। ये तो बहुत अच्छी पॉजिटिविटी, ये भी देख लो, मतलब ये जितनी रेखा है ना ये बड़ी स्पष्ट है, अद्वितीय है, मतलब इतनी शानदार मंगल रेखा ना बहुत कम हथेली पर दिखती है। ऐसे व्यक्ति दीर्घायु एक सौ परसेंट होते हैं। और दूसरी चीज, ऐसे व्यक्ति हाईली एनर्जेटिक होते हैं, लाइफ में पैसा भी आता है। मंगल रेखा क्या दर्शाती है? आपके जीवन के बल को इंक्रीज करती है, मतलब पोटेंशियल, डेडिकेशन, समर्पण, एनर्जी, आयु, इस सबको ये रिप्रेजेंट करता है। तो कहीं ना कहीं ये सब चीज़ का जो कॉम्बिनेशन होता है ना, ऐसे लोगों में बहुत खतरनाक होता है, बहुत जबरदस्त होता है। तो बेहद शानदार मंगल रेखा है। हालांकि सब रेखा को आगे चल के और भी अच्छे तरीके से हम एलोबरेट करेंगे, लेकिन इसके मूल मतलब को मैं समझाने का प्रयास कर रहा हूं। इसके उपरांत भाग्य रेखा देखो, यहां से चलिए ये वाली, ये भाग्य रेखा के ब्रांचेस हैं। फिर से देखो समझो, ये भाग्य रेखा के ब्रांचेस हैं और आगे यहां से भी भाग्य रेखा चली ऐसे करके, ये एकदम बहुत गजब की भाग्य रेखा है। और ये भाग्य रेखा जिंदगी के लास्ट तक बनी, एकदम बहुत अद्भुत, एक से ज्यादा भाग्य रेखा। अब क्या ही चाहिए आपको जिंदगी पर वीनुमा आकृति के साथ। इसके मतलब को समझाया जाएगा, इसके मतलब को रिवील किया जाएगा, तो वीडियो में बने रहें आप। सरकारी क्षेत्र से धन लाभ के लाइंस आपके हाथ पर बने, ये भी देख लो, बहुत कमाल। ये सब भी भाग्य रेखा बहुत बेमिसाल है आपके हाथ पर, डेफिनेटली बहुत अच्छी पॉजिटिविटी है। और एक बहुत ही प्रभावी बुद्ध रेखा आपके हाथ पर बन रही है। ये एक ये देख लो, एक यहाँ से बनी है क्लैरिटी के साथ। और इसी बुद्ध रेखा पर कुछ त्रिभुज, इसके अर्थ को भी आगे चल के समझाया जाएगा। उसके बाद यहाँ से भी मल्टीपल प्रॉपर्टी के योग, जातक को एक से ज़्यादा प्रॉपर्टी का सुख मिलता है एक सौ परसेंट।
अब सूर्य पर क्या चीज़ दिख रहा है मुझे? सूर्य रेखा एक से ज़्यादा है। व्यक्ति बड़े गुणी होते हैं, बड़े गुणी होते हैं, समझदार होते हैं। जितनी सूर्य रेखा है ना, ये सारी सूर्य रेखा के ब्रांचेस है। और यहाँ से भी देख लो, उसके बाद अगर मैं दिखाऊँ तो यहाँ से भी एक स्क्वायर साइन बना है सूर्य पर, ये भी सूर्य रेखा के ब्रांचेस हैं, ये भी एक भाग्य रेखा के ब्रांचेस है, मतलब सूर्य रेखा अच्छी है। और ये भी एक सूर्य रेखा के ब्रांचेस है। तो बहुत अच्छी और बहुत प्रभावी सूर्य रेखा। उसके उपरांत यहाँ से भी एक प्रबल स्क्वायर बना है, ये भी दर्शाता है ज़िंदगी पर तरक्की को, हर एक के मतलब को बताया जाएगा। उसके उपरांत बुध पर खड़ी लाइन से पॉजिटिविटी बढ़ बढ़ के, ये भी बहुत शानदार पॉजिटिविटी है। तो आप समझ सकते हैं इतनी बढ़िया पॉजिटिविटी है, बृहस्पति पर स्क्वायर साइन है, ये भी एक बहुत गजब का पॉजिटिविटी होता है। तो इतनी ज़्यादा पॉजिटिविटी या किसी के भी हाथ पर होगी, वो ज़िंदगी पर सफल क्यों ना बनेंगे, वो ज़िंदगी पर सफल क्यों ना बनेंगे, इसमें तो एक परसेंट भी डाउट नहीं है और डाउट रखने की आवश्यकता भी नहीं है। तो बहुत अच्छी पॉजिटिविटी है, ज़िंदगी पर सफलता को दर्शाती है। अब इनके जहन में एक प्रश्न उठ सकता है, गुरुजी जब इतनी अच्छी चीज़ है तो सफलता मिल क्यों नहीं गई? अब देखो, ये तो हो गई आपकी पॉजिटिविटी। थोड़ी और पॉजिटिविटी को हम देख लेते हैं, पॉजिटिव चीज़ों को। जैसे कि इनका शुक्र बहुत बढ़िया है, इनका मंगल बहुत बढ़िया है, बृहस्पति भी ठीक ठाक है, सैटर्न सन मरकरी अच्छी है, दोनों मंगल और चंद्रमा। प्लेनेटरी कंडीशंस भी आपके अच्छे हैं। जब आपके प्लैनेट्स में उभार होता है तो कहीं ना कहीं ज़िंदगी पर सक्सेस को इंडिकेट करता है। तो प्लैनेट्स भी बड़े अच्छे कंडीशंस में, बड़ी अच्छी पॉजिटिविटी के साथ है। तो ये भी एक बहुत ही शानदार, बहुत ही शानदार पॉजिटिविटी है जिस संदर्भ में लोग आगे बढ़ते हैं। अब देखो, लाइंस बहुत लोगों के हाथ पर दिखते हैं, लेकिन प्लैनेटरी कंडीशंस का अच्छा ना होना, ग्रहों में उभार का ना होना, ये दर्शाता है कि जातक को लिमिटेड सफलता मिलेगी, जातक को बहुत बड़ी सफलता नहीं मिलेगी। लेकिन किसी जातक के हाथ पर अगर प्लैनेट्स भी अच्छे होते हैं, ग्रह दृष्टिकोण से भी चीज़ें अच्छी नजर आती हैं, तो ये ज़्यादा सक्सेस को इंडिकेट करती है। जातक को, जातक के लिए ज़्यादा कॉन्फिडेंट के साथ सक्सेस को इंडिकेट किया जा सकता है। तो ये तो इनकी पॉजिटिविटी थी। अभी सफलता ना मिलने के रीज़न को मैं समझाऊंगा कि कुछ नेगेटिविटी भी हाथ पर होती है, तो हमें नेगेटिविटी को भी समझना, देखना, जानना, उसका उपाय करना बहुत जरूरी होता है। अगर हम अपने नेगेटिव चीज़ को देख रहे हैं, उसका रेमेडी कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं ज़िंदगी पर आगे बढ़ने का एक पहल उठा रहे हैं। आपकी पॉजिटिव चीज़ तो आपको ज़िंदगी पर आगे बढ़ने से रोकेगी नहीं, रोकेगी तो आपकी नेगेटिविटी। तो हमें अपने नेगेटिव चीज़ को समझना चाहिए, देखना चाहिए, उस पर वर्क प्रॉपरली करना चाहिए, प्रॉपरली वर्क करना चाहिए। तो नेगेटिविटी में क्या है? अब देखो सूर्य पर ना कुछ लाइंस आपको दिख रहे होंगे ऐसे करके, ये वाले भी दिख रहे होंगे, ये वाले भी दिख रहे होंगे, ये वाले भी, ये वाले भी। तो ये सब बेसिकली कट्स है सूर्य पर। अब कट्स का क्या रियल अर्थ होता है, मैं आपको एक एग्जाम्पल से समझाता हूँ। मान लिया जाए एक पाइप है, इस पाइप से पानी पास हो रहा है, ठीक है। अगर इस पाइप में कोई ब्रेक नहीं रहेगा, कोई कोई होल नहीं रहेगा तो पानी बहुत ही ईजी वे में पास होगा। लेकिन इस पानी का एक होल यहाँ पर दिख गया, एक होल यहाँ पर दिख गया, यहाँ पर एक ब्रेकेज दिख गया, यहाँ पर एक ब्रेकेज दिख गया, तो कहीं ना कहीं ये बहुत ज़्यादा फल नहीं दे पाएगा। इसका मतलब पानी बहुत ज़्यादा इससे पास नहीं करेगा जितना सीधी रेखा से करता है। तो सीधी रेखा का महत्व हमेशा ही अच्छा होता है, ज़्यादा होता है। तो अगर आपके हाथ पर सीधी रेखा है तो समझो आप ब्लेस्ड हैं, अगर सीधी रेखा नहीं है तो कहीं ना कहीं एक समस्या की बात तो है, एक समस्या की बात तो है, इसमें तो कोई डाउट नहीं है। और समस्या क्या है? डिस्ट्रैक्शंस। सूर्य रेखा क्या दर्शाती है? सूर्य रेखा कहीं ना कहीं वैल्यू, मान सम्मान में कमी को दर्शाती है, कंसंट्रेशन इश्यूज को दर्शाती है। पढ़ाई लिखाई में ऐसे लोगों को दिल नहीं लग पाता है अगर ये लाइन्स हाथ पर रहे तो। तो गुणी तो आप हैं, टैलेंटेड तो आप हैं, मैं कह रहा हूँ ना, फ्लो तो आपके अंदर पानी का बह रहा है, ये एक टैंक है तो फ्लो तो आज जा ही रहा है, यहाँ भी एक इतना बड़ा टैंक है तो पानी तो जा ही रहा है। लेकिन किसी का फ्लो बहुत अच्छा है, किसी का फ्लो कमज़ोर है। तो अब इसके लिए करना क्या है, इस जो टूटे फूटे पाइप है ना, इसको रिपेयर करना है। ये जो बाधित वाली अवस्था, ये सब रेखाएं दिख रही है, इसको खत्म करना है। तो सूर्य पर जो जो बाधा वाली रेखा है ना, इसको खत्म करना है। तो इसको खत्म करने के लिए कुंडली की आवश्यकता पड़ेगी। सूर्य की कंडीशंस को देख के कुंडली में इसके लिए उपाय किया जाएगा, जिससे मैंने अपने ज़िंदगी पर ऑब्जर्व किया है और बहुत से हमारे सज्जन क्लाइंट हैं जिनके ज़िंदगी पर मैंने ऑब्जर्व किया है कि उनकी ज़िंदगी पर सफलताओं मिली है और नेगेटिविटी खत्म हुई अगर सही उपाय किया जाए तो। ऐसे भी कुंडली दिखाने की आवश्यकता तो हर केस में पड़ती है, तो यहाँ पर से ये आवश्यकता पड़ती है और पड़ेगी। तो चलिए, ये चीज़ आपने समझ लिया, पहले नेगेटिविटी ये थी। अब दूसरी नेगेटिविटी थोड़ी सी यहाँ से दबाव है तो स्टार्टिंग फेज में थोड़ा स्ट्रगल जिंदगी पर रहते हैं, ये भी एक नेगेटिविटी थी। हालांकि इसका रेमेडी भी बहुत आराम से किया जा सकता है, वो कर भी लिया जाएगा। उसके बाद अगर मैं देखूँ तो कुछ आपके लाइंस आपके हाथ पर, ये कुछ डिस्ट्रैक्शंस, राहु रेखा है, ये कहीं ना कहीं आपके ज़िंदगी पर कुछ प्रॉब्लम्स को इंडिकेट करती है। कुछ तो राहु रेखा बहुत हार्ड थी और कुछ राहु रेखा बिल्कुल हार्ड नहीं थी। तो आपकी मंगल रेखा को हम प्रोटेक्टिव रेखाओं के रूप से जानते हैं। तो एकदम से जो लाइट राहु रेखा जैसे ये सब है, इसके साइड इफेक्ट तो पता भी नहीं चलेगा, लेकिन जो हार्ड राहु रेखा है इसके साइड इफेक्ट आपको जरूर से पता चलेगा। ये हंड्रेड परसेंट श्योर है, हंड्रेड परसेंट श्योर है। हालांकि जब जीवन रेखा पर आऊँगा तो इसको मैं थोड़ा एलोबरेशन के साथ बताने का इच्छा जरूर रख रहा हूँ, तो कहीं ना कहीं मैं इसको एलोबरेशन के साथ बताने का प्रयास भी करूँगा कि आखिर कौन सी राहु रेखा कितनी ज़्यादा प्रभावी और है तो क्यों है और इसके लिए क्या कुछ किया जा सकता है। तो यही कुछ इनके नेगेटिविटी थी। बाकी शुरुआती दौर से भाग्य रेखा कोई बहुत सटीक नहीं थी, लेकिन हाँ ठीक ठाक थी, तो कहीं ना कहीं भाग्य का फल मिल ही रहा होगा, लेकिन विशेषकर सफलताओं को लेकर परेशानी बनी रही होगी। अब एक महत्वपूर्ण सवाल इनका है इनकी ज़िंदगी पर कि ये पॉलिटिकल सफलता को लेकर क्या अवस्था है। तो इसके लिए मैं इनका दूसरा पिक दिखाना चाहूँगा, ये वाला। तो देखो, पॉलिटिक्स में सफलता आपको तभी मिलती है जब आपके दो प्लैनेट्स बहुत ज़्यादा प्रभावी होते हैं। एक तो आपका बृहस्पति, दूसरा आपका चंद्रमा और तीसरा आपका सूर्य। ये आपका प्लैनेट्स का प्रभावी होना बहुत जरूरी है। कहने के लिए तो बुध भी बहुत इंपॉर्टेंट है, मंगल भी इंपॉर्टेंट है, शुक्र भी इंपॉर्टेंट है, मतलब मैक्सिमम प्लैनेट्स अच्छे होना चाहिए किसी भी प्रकार की उच्च स्तरीय सफलता को पाने के लिए, और पॉलिटिकल सफलता के लिए तो ये बेहद ज़रूरी है।
अब बृहस्पति और चंद्रमा को तवज्जो इसलिए दिया जाता है कि जुपिटर आपके ज्ञान का परिचय कराता है, आपके कहीं ना कहीं दार्शनिक सोच का परिचय कराता है, लोगों के प्रति एक अच्छी भावना का परिचय कराता है। तो बृहस्पति तो यहाँ पर से कहीं ना कहीं एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, वैल्यू मान सम्मान को दर्शाता है। तो बृहस्पति का अच्छा होना वैल्यू मान सम्मान को दर्शाता है। चंद्रमा लोगों से जुड़ाव कराता है, चंद्रमा आपके अंदर अच्छी भावना भरता है, चंद्रमा आपके तेज को बढ़ाता है। तो कहीं ना कहीं चंद्रमा का इंपॉर्टेंट होना भी बहुत जरूरी है। तो बृहस्पति चंद्रमा जिस भी व्यक्ति का प्रबल है, सफल राजनेता के रूप से देखा जाता है। और इनके बृहस्पति में थोड़ी गड़बड़ी, हालांकि इसका उपाय मैं जरूर से आपको करवाने का प्रयास करूंगा और इसके लिए बहुत ज़रूरी है, मैं बता दूंगा क्या जरूरी है, कुंडली वगैरह देखना जरूरी हो जाता है। बाद बाकी बाद बाकी अब सूर्य का इंपॉर्टेंट है, सूर्य मान सम्मान जस को दर्शाता है, उच्च पद को दर्शाता है, तो सूर्य का अच्छा होना तो बेहद ज़रूरी है। और इसी प्रकार से बहुत प्लैनेट्स अच्छे हैं, जैसे बुध आपके वक्ता को दर्शाता है, ऐसे व्यक्ति को अच्छा वक्ता तो होना चाहिए। बुध का होना भी बहुत कंपलसरी है। अगर आप अच्छे तरीके से अपनी भावनाओं को व्यक्त नहीं कर पाएंगे तो आपसे लोग क्यों इन्फ्लुएंस होंगे। तो कहीं ना कहीं आपको इन्फ्लुएंस करने आना चाहिए, आपका अच्छा वाक पटुता होना चाहिए आपकी अच्छी भावना के साथ। आपको लोग तभी अट्रैक्ट आपकी तरफ होंगे जब आपकी भावना बड़ी अच्छी होगी। तो ये प्लैनेट्स का मेजर इंपॉर्टेंट होता है किसी के भी ज़िंदगी पर जो पॉलिटिकल सफलता को पाना चाहते हैं। अगर आपका भाग्य रेखा बढ़िया, ये सब तो कंपलसरी चीज़ है, भाग्य रेखा, बुध रेखा, सूर्य रेखा। अगर आपकी भाग्य रेखा अच्छी है और आपके ये प्लैनेट्स बड़े अच्छे कंडीशंस में है तो पॉलिटिकल सफलता में आपको ज़िंदगी में कोई भी नहीं रोक सकता। तो ये चीज़ आपने देख लिया। अभी इनके प्रश्न थे जीवन रेखा से मैं डील करता हूँ चीज़ों को, बाकी तो मैं डिस्कशन करूंगा ही कब किस एज में क्या सफलता है और इसको प्रबल करने के लिए क्या उपाय किया जाए, वो तो मैं आपसे पर्सनली जरूर डिस्कशन करूंगा। अभी आपके हम थोड़ा जीवन को देखना चाहेंगे कि विगत कुछ वर्षों से आपने अपनी ज़िंदगी को कैसा देखा है, बचपन से आपकी ज़िंदगी कैसी रही है, सारे पहलू पर विचार करना चाहेंगे। उनचालीस वर्ष की आयु एक रियल कंटेंट आपको देने का प्रयास करता हूँ। अब देखो, बचपन से प्रोग्रेस लाइन तो हाथ पड़ती, मतलब अच्छे परिवार में जन्म हुआ होता है, डेफिनेटली हुआ होता है, लेकिन कुछ डिग्री पूरे करने के भी युक्त वो भी किया होगा, लेकिन कुछ मानसिक तनाव और राहु रेखा की उपस्थिति की वजह से जातक अपने माइंड को डाइवर्ट रखते हैं। ना, नाना प्रकार से ऐसे व्यक्ति डाइवर्टेड रहते हैं, वो प्रकार तो कुछ भी हो सकता है। तो थोड़ा बचपन में ना केयरलेस रहे हैं आप। एक बहुत बड़ी तरक्की आपके ज़िंदगी पर मिली है जो तकरीबन बाईस वर्ष की आयु में थी। ट्वेंटी टू ईयर्स में कुछ मेजर चेंज था, बड़ी यात्राएं हो सकती हैं, बड़ी बड़ी अचीवमेंट्स हो सकती है, कुछ बड़े कार्य कर सकते हैं, मतलब कुछ प्रोग्रेस था, इच्छा की पूर्ति हो सकती है। तेईसवें बाईसवें तेईसवें के बाद थी, उसके बाद ये कंटिन्यू चला बढ़िया। तेईसवें के बाद एक चौबीसवें में कोई पच्चीसवें में दिक्कत थी, फिर एक सत्ताईसवें में बड़ी दिक्कत थी। सत्ताईस के बाद जीवन फिर भी ठीक चली, एक तरक्की आपकी इकतीस वर्ष में थी, बत्तीस में कोई दिक्कत थी, फिर ज़िंदगी ठीक चली। एक नॉर्मल दिक्कत आपके चौंतीस वर्ष में, ये पैंतीस छत्तीस वर्ष में थी। सैंतीस अड़तीस में एक तरक्की थी, अड़तीस सैंतीस मान कर चलो एक तरक्की थी, सैंतीस के बाद जीवन रेखा ठीक है, एक दिक्कत आपके इकतालीस में वर्ष में थी। फिर एक बहुत बड़ी तरक्की आपके ज़िंदगी पर तैंतालीसवें वर्ष के आसपास है। और यहाँ पर से एक और प्रगति का योग है जो चालीसवें वर्ष में तरक्की को दर्शा रही है। फोर्टी फोर्टी हाँ फोर्टी ईयर्स में फोर्टी वन ईयर में कोई प्रॉब्लम है, फोर्टी टू में फिर एक तरक्की है। तो फोर्टी वन वाला जो राहु रेखा है, कहीं ना कहीं उसके लिए आपको रेमेडी करना पड़ेगा, ये बहुत ज़रूरी है आपके ज़िंदगी पर। फिर फोर्टी थ्री में जो तरक्की है ये बड़ी गजब की तरक्की है, बड़ी गजब की फोर्टी टू फोर्टी थ्री का मान लो, बड़ी गजब की तरक्की, बस दो तीन साल है आपके बचे हुए। उसके बाद देखो फोर्टी फोर में एक बहुत बड़ी तरक्की है, फिर आगे ज़िंदगी ठीक है फोर्टी फाइव में। मतलब एक दिक्कत है, ये ये हो सकता है चूंकि मंगल रेखा है तो मे बी चांसेस है कि आपको किसी कार्य को अचीव करने के लिए ज़्यादा प्रयास करना पड़े, उसको भी एक दिक्कत कहते हैं। लेकिन प्रोग्रेस लाइन का उपस्थित होना यह दर्शाता है कि ऐसे व्यक्ति सफलता को जरूर पाते हैं, लेकिन फिर भी इस राहु रेखा के लिए आपको रेमेडी करना चाहिए और प्रोग्रेस लाइन को और स्ट्रांग करने के लिए आपको रेमेडी करना चाहिए। पैंतालीसवें वर्ष तक जिंदगी पर कुछ बड़ी अचीवमेंट होगी। उसके बाद एक बहुत बड़ी तरक्की आपके ज़िंदगी पर देख लो इक्यावनवें वर्ष में, ये भी बहुत बड़ी बात है। एक पचपनवें वर्ष में, फिर एक संतावन वर्ष में, फिर तकरीबन आपके ये मान के चल लो फिफ्टी एट ईयर्स में, फिफ्टी नाइन में, फिर आगे बस सिक्सटी ईयर्स के आसपास है। सिक्सटी टू में एक तरक्की है, फिर सिक्सटी फोर में एक बड़ी यात्रा है, सिक्सटी सेवन में एक बड़ी तरक्की है, फिर आगे ज़िंदगी ठीक है। एक बहुत बड़ी तरक्की आपके सेवेंटी है, सेवेंटी के बाद भी लाइफ यात्राएं हैं ज़िंदगी पर बनी हुई, लाइफ लाइन बहुत शानदार है। तो आयु दीर्घायु है, नो डाउट, दो मुखी जीवन रेखा है, कुछ बाहर का सेटलमेंट हो सकता है। जीवन रेखा का जो आपका फेज है ना, जो जिस फेज से आप जीवन रेखा से गुजर रहे हैं, वो बड़ा काबिल तारीफ है। ये आपको दीर्घायु प्रदान करता है और मंगल रेखा भी बड़ी अद्भुत है, यहाँ से भी दीर्घायु होने के बहुत ही अच्छे चांसेस बनते हैं। तो ये तो हो गई इनकी जीवन रेखा की बात, ये इनके क्वेश्चंस थे। बाकी अभी इनके हथेली का हम जनरल एनालिसिस करेंगे, चीज़ों को स्पष्ट रूप से क्लियर करेंगे। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, देखे, सीखे, समझे। स्क्वायर पाम है, मध्य मैच के बाद सफलता को पाते हैं। सारे प्लैनेट्स में स्ट्रेंथ है, राज्यों कारक हथेली को दर्शाती है। जिंदगी बड़ी कंफर्टेबिलिटी के साथ बीतती है, बड़ी स्पष्टता के साथ बीतती है। गुलाबी हथेली धन को अट्रैक्ट करती है, जब भी पैसे की आवश्यकता हो कहीं ना कहीं से आ जाती है। धन धन की आगमन जो रहती है ना, वो जिंदगी पर बड़ी शानदार होती है, बड़ी शानदार होती है। और गद्देदार अवस्था क्या ही चाहिए, कंफर्टेबल लाइफ रहती है, राजाओं के समान जिंदगी बिताते हैं। पचहत्तर परसेंट राज्यों का फल है, लाइफ बहुत स्पष्टता और कंफर्टेबिलिटी के साथ बीतती है। फिर देखिए एक ज़बरदस्त थंब थंब इच्छा शक्ति बड़ी अच्छी है, ये हवा करती है, जब भी सपोर्ट की आवश्यकता पड़ेगी मिल जाएगा। डिजायर्स बड़े अच्छे महत्वाकांक्षी नेचर है। और ये भी देखो महत्वाकांक्षी नेचर का परिचय कराती है, जातक बहुत ज़्यादा महत्वाकांक्षी होते हैं। सेकंड फ्रेंच बड़ा सम्मान की रक्षा कर पाएंगे और बड़े कार्य के लिए इनका जन्म होता है, बड़े कार्य को करने के लिए। ज़बरदस्त थंब एक ज़बरदस्त व्यक्तित्व का परिचय कराता है, शानदार। समझदारी काफ़ी अच्छी, जातक बहुत समझदार, फिंगर पे कई लाइन्स है, दिल के बड़े प्योर हार्टेड हैं और दिल का अच्छा तो होना ही चाहिए। ऐसे व्यक्ति बड़े अच्छे दिल के होते हैं, लोगों के विषय में अच्छा सोचते हैं हमेशा। यहाँ पर से देखो कुछ लाइन से थोड़े इंट्रोवर्ट है, वो बड़ा सामान्य है। बाकी ये छोटी बड़ी इंसान बहुत ज़्यादा मेहनती, ये टेंड करिए धार्मिक आस्था बहुत कमाल की, सैटर्न फिंगर लंबी बहुत ज़्यादा मेहनती है, ये हिम्मती तो बहुत कमाल के, बुद्ध फिंगर बड़ी है, कम्युनिकेशन स्किल वाइज प्रबल, मतलब सारे ही फिंगर में बहुत ही अच्छा स्ट्रेंथ है। तो ये कहीं ना कहीं जातक की एनर्जी और पराक्रम का परिचय कराता है, जो कि बेहद शानदार है।
तो अभी चलिए हम आपके प्लैनेट्स पर चलते हैं। ये आपके फिंगर का विश्लेषण था। तो बृहस्पति का यहाँ से दबाव थोड़ी प्रॉब्लम्स को इंडिकेट तो करता है। स्टार्टिंग फ़ेज़ में स्ट्रगल्स, बाकी बत्तीसवें वर्ष के बाद ज़िंदगी में अच्छे सुधार को दर्शाता है। ये कुछ प्रोग्रेस लाइन थी जो कि बहुत कमाल की थी, परोपकारी नेचर है। सेवा भाभी दूसरे के लिए सेवा करने के लिए हमेशा तत्पर रहते हैं। बाकी बृहस्पति बहुत अच्छा है आपका, वैल्यू मान सम्मान ज़िंदगी पर मिलेगा। 28 वर्ष के बाद चीज़ें बहुत ही अच्छी अनुकूल रहती हैं। बाकी मैं रेमेडीज़ आपको ज़रूर से दे दूँगा। उसके बाद देखो तो बहुत ही अच्छी आपकी माइंड रेखा है, लेकिन माइंड रेखा पर थोड़े जिम्मेदारियों के योग बने तो जिम्मेदारियाँ उठाते हैं आप और एक दो जिम्मेदारियाँ और आपकी ज़िंदगी पर 24 वर्ष के बाद आ जाती है। कुछ आपके ट्राइंगल से जो कहीं ना कहीं नेगेटिविटी को दूर कर रही है, डेफिनेटली कर रही है। माइंड रेखा बहुत अच्छी है, हर लाइन पर समस्याएँ रही हैं। कुछ अर्लियर रिलेशंस में प्रॉब्लम्स, वो फैमिली रिलेशंस भी हो सकता है। बाकी इमोशनल तो बहुत ज़्यादा भावुकता है, लेकिन कुछ आपके ट्राइंगल्स है तो ये भी नेगेटिविटी को दूर कर रही है, विशेष रूप से ये सारी भावुकता का परिचय कराती है। हार्ट लाइन अच्छा है, लोगों के लिए आप अच्छा ही करना चाहेंगे ये, लेकिन भावुकता बहुत ज़्यादा इस पर नियंत्रण करो। बाकी देखो विष्णु योग का फॉर्मेशन रूटीन को फॉलो करने वाले इंसान हैं आप। कुछ ट्राइंगल तो इसके साथ भी है जो नेगेटिविटी को दूर कर रहा है पूर्ण रूपेण, तो कहीं ना कहीं आपको भी अपने ऊपर नियंत्रण करने की आवश्यकता है। बैलेंस काफ़ी अच्छा, दिल दिमाग के बहुत तंदुरुस्त व्यक्ति हैं। थोड़े इरिटेशंस के लाइन है, ज़्यादा थोड़ा जल्दी इरिटेट हो जाते हैं, तो उस पर नियंत्रण करने की आपको आवश्यकता है। बाद बाकी देखो यहाँ से दबाव है, तो इंसान बहुत ज़्यादा मेहनती, भाग्य रेखा बड़ी शानदार है, भाग्य के बड़े धनी है, वीनुमा आकृति, आगे सफलता मिलनी ही है। ये तो साठ वर्ष की बात की बात है, बाकी उसके पहले ही सफलता मिल जानी है। सरकारी क्षेत्र से धन लाभ के प्रॉपर योग आपके हथेली पर, प्रॉपर ये सारे लाइन्स जो है आपकी पॉजिटिविटी को इंक्रीज कर रही हैं। भाग्य रेखा अद्भुत है आपकी। कुछ डिस्टर्ब शुक्र वाले थे, मूड स्विंग के प्रॉब्लम्स को इंडिकेट तो करती है, ये भी कहीं ना कहीं थोड़े से डिस्ट्रैक्शंस, मूड स्विंग के प्रॉब्लम्स को ये भी इंडिकेट करती है। इसका रेमेडी तो करना ही चाहिए, दे दूंगा। लाइन ऑफ एजुकेशन बहुत ही अच्छा इंसान है, बहुत समझदार है, इनको ज़िंदगी पर कोई भी बेवकूफ़ नहीं बना सकता क्योंकि ये बहुत समझदार व्यक्ति है। सूर्य रेखा बड़ी अच्छी है, एक से ज़्यादा है, पैतृक संपत्ति का अच्छा साथ है, आगे भी अधिकारी बनने के योग को दर्शा रही है, बड़े सम्मानजनक पद पर आसीन रहने के योग को ही बता रही है। इस सारे सूर्य रेखा के ब्रांचेस है, बहुत कमाल। और ये मल्टीपल प्रॉपर्टी का सुख तो छत्तीस वर्ष के बाद है, ऐसे भी ये लोग बहुत ही अच्छे घर से ताल्लुकात रखते हैं, ये भी स्क्वायर देख लो, अपने दम पर भी चालीसवें वर्ष के बाद बनाने के बहुत ही अच्छे आसार हैं। सनमर की अच्छी बुद्धि विवेक से कार्य करते हैं, स्ट्रांग लाइफ से इंसान बहुत तेज, जंगल में छोड़ दो पैसे कमा के आ जाएंगे, दिमाग तो इतना तेज कार्य करता है। ये पूरे पुण्य रेखा यहाँ पर से देखो, ये भी एक बुद्ध रेखा को सपोर्ट कर रही है। तो पॉलिटिक्स से जुड़ा हुआ कार्य में, प्रॉपर्टी से जुड़े हुए कार्य में सफलता को योग को दर्शाती है। जो भी कार्य एनर्जी डेडिकेशन से जुड़ा हुआ था उसमें ये सफलता को पाते हैं। क्योंकि मंगल भूमि का कारक है तो मंगल का अच्छा होना, मंगल का अच्छा होना ये दर्शाता है जातक भूमिपति होते हैं। दोनों मंगल बहुत बढ़िया इंसान, काफ़ी ज़्यादा एनर्जेटिक, एनर्जी हद से ज़्यादा, पराक्रम हद से ज़्यादा, समर्पण हद से ज़्यादा, लेकिन थोड़े गुस्सैल प्रवृत्ति के होते हैं, उस पर भी आपको नियंत्रण करने की आवश्यकता है। अभी मैं आपको चंद्रमा को दिखाता हूँ। चंद्रमा बहुत बोल्ड है आपका, कुछ यात्राएं ज़िंदगी पर रहेंगी। ये मंगल भी बहुत ज़बरदस्त था, ये एक लाइंस थी बुद्ध रेखा की, तो प्रॉपर्टी डीलिंग वगैरह का भी कार्य आप कर सकते हो, उसमें सफलता मिलने के आसार बनते हैं। चंद्रमा अच्छा है, पैसे की फ्लो अच्छी रहती है, पॉलिटिकल सफलता, खाने पीने से जुड़ा हुआ कार्य, कंस्ट्रक्शन का कार्य, इस कार्य में सफलता के योग को तो ये भी बताती है।
फिर देखिए आपकी भाग्य रेखा। तो भाग्य रेखा आपके शुरुआती दौर से बहुत अच्छी नहीं थी, लेकिन चूंकि अच्छे परिवार से ताल्लुकात रखते हैं, जिंदगी ठीक ही रहती है। ना होने की वजह से सेल्फ की कामयाबी में दिक्कत होता है। बाकी भाग्य रेखा आपके तेरह वर्ष के बाद सक्रिय थे और आपके छब्बीसवें वर्ष के बाद तो बहुत कमाल की थी, छत्तीस वर्ष के बाद तो बेमिसाल है। प्रॉपर्टी के योग डेफिनेट रूप से आपके हाथ पर बने, एक से ज़्यादा बने, ये सारे ब्रांचेस भाग्य रेखा के। ये डिस्ट्रैक्शंस के योग जैसा मैंने आपको बताया, लेकिन सूर्य रेखा जैसा मैंने आपको समझाया बहुत शानदार है। बुध रेखा बहुत गजब की है, ग्रेटर ट्रायंगल के साथ है, ज़िंदगी पर पैसे आते ही हैं। ये भी बुद्ध रेखा देख लो, यहाँ से भी देख लो, ये भी प्रॉपर्टी सुख के धन, प्रॉपर्टी से धन लाभ के योग को भी बता रही है, तो बुद्ध रेखा अच्छी है। कुछ टूटी भी है तो ये कॉन्स्टिपेशन के प्रॉब्लम्स को इंडिकेट करती है, पेट की समस्या को बताती है, उस पर नियंत्रण रखना। बाकी शुक्र बहुत अच्छा है, मनी मैनेजमेंट में बहुत प्रबल है, पैसे के आगमन ज़िंदगी पर रहते हैं। थोड़े स्ट्रेस के लाइन थे जो बड़े सामान्य होते हैं, इस पर थोड़ा आप केयर करना। बाकी मनी मैनेजमेंट बहुत गजब, व्यक्ति पैसे जमा कर लेते हैं बहुत ही आराम से, थोड़े स्ट्रेसफुल ज़िंदगी रहते हैं, थोड़ी संतुष्टि में कमी होती है। बाकी शुक्र बहुत कमाल का है, बेमिसाल है शुक्र, ज़िंदगी तो बहुत कमाल की, बहुत कमाल की रहती है, इसमें तो कोई डाउट वाली बात ही नहीं है, कोई डाउट नहीं। फिर देखो समझदारी के लुप्त तो मैंने बता दिया। बाकी मंगल रेखा बहुत अच्छी है, इंसान बहुत ज़्यादा प्रोटेक्टिव है, हाईली प्रोटेक्टिव रेखा इनके हाथ पर अवस्थित है। टेंशन लेंगे थोड़ा बहुत चिंता करते हैं, ज़्यादा सोचने की प्रॉब्लम है, बाद बाकी धीरे धीरे खत्म हो जाता है। आयु दीर्घायु डेफिनेट रूप से, आयु का विशेष का टिप्पणी नहीं होता, लेकिन आयु इस केस में दीर्घायु ही रहती है। तो ये था इनका तरीका पूर्णतः विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए लाइक कर दे, कमेंट कर दे, सीधे सब्सक्राइब कर दे। अगर आप पर्सनली में शास्त्र का दिखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा WhatsApp नंबर मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।